नमस्कार दोस्तों, सेकंड ग्रेड की जिक्के वाले पेपर में भारती राज विजुस्ता में पहला टोपिक दिया हुआ है भारत का शंबेधानिक इतिहाश, उनिशो उनिश और उनिशो पैंतीस के अदेनियम के विशेश संधर्ब में, आज हम अपनी क्लास की सुरुवात इसी टोपिक से करेंगे भारत का शंबेधानिक इतिहाश, आप जानते हो भारत की संबेधान का निर्मान किसी एक निश्चित अवदी में नहीं हुआ है, बलकि एक कर्मिक विकाश का परिणाम है, जो ब्रिटिश शाषन के दोरान धीमी गति से हुआ है, आप जानते हो भा प्रशाशनिक और अनेक न्याईक परिवर्तनों को लागू किया गया था इन परिवर्तनों को लागू करने का मुख्य उद्दिश ये था कि अपने सामराज्य को शक्तिशाली बनाना लेकिन अंजाने में ही भारती राजनितिक और प्रशाशनिक वेवस्ता में आधुनिक रा विकास को हम दो चरणों के माद्यम से देखेंगे भारती सम्वेधानिक विकास को हम दो चरणों में बाढ़ सकते हैं आएए देखते हैं भारत का भारत का सम्वेधानिक विकास भारत के सम्वेधानिक विकास को हम दो चरणों में देखने का प्रियास करेंगे कमपनी शाषन के अधीन कमपनी शाषन के अधीन और दूसरा देखेंगे ब्रिटिश शम्राट ब्रिटिश शम्राट या क्राउन के शाषन के अधीन भारत के सम्वेधानिक विकास को हमने दो भागू में क्यों बाढ़ आता है इस पर हम पहले चरणा कर लेते हैं कि कमपनी शाषन के अधीन कैसे भारत का सम्विधानिक विकाश हुआ है और बिरिटिश क्राउन के शासन के अधिन कैसे भारत की सम्विधान का विकाश हुआ है आप जानते हो 16-20 के लगबग भारत में एक कंपनी आये थी जिसका नाम है इस्ट इंडिया कंपनी बिरिटेन की महरानी ने एक चार्टर के माद्यम से 15 वर्स तक इस कंपनी को भारत में व्यापार करने की अनुमती दी थी लेकिन 17-65 तक आते आते ये जो व्यापारिक कंपनी थी ये सास की निकाह में बदल गई थी 17-65 में ऐसा क्या हुआ था जिससे एक कंपनी व्यापारिक निकाह से सास की निकाह में बदल गई आप जानते हो 1764 इश्यू में बक्सर का युद हुआ था उसके बाद में 17-65 इश्यू में लाड कलाईव ने मुगल बादसा है सा आलम दीवतिय थे से एक फरमान प्राप्त किया था जो बंगल बिहार और ओडिशा में दिवानी अधिकारों से स्मांदित था लाड कलाईव ने इन तीन प्रांगाह में राजस्व — वशूल करने का अधिकार प्राप्त कर लिया था, दिवानी अधिकार का मतलब राजस्वय वशूल करने का अधिकार तो 1765 से लेकर 1772 इश्वी तक कमपनी एक शास की निकाई की रूप में कारिये करती गई इस अवदी के दोरान कमपनी शासन में कुछ ऐसा गठित हुआ था जिसके कारण British सरकार को बाद में कमपनी के शासन में हस्तक्षेब करना पढ़ा था 1680 से लेकर 1765 इश्वी तक कमपनी ने व्यापारिक कारिये भारत में किये थे यानि कमपनी एक व्यापारिक निकाई के रूप में भारत में काम करती रही 1765 इश्वी में बंगाल, बिहार और उडिशा में कम्पनी के द्वारा दिवानी अधिकार प्राप्त करने के कारण कम्पनी व्यापारिक निकाय से सास की निकाय में परिवर्तित हो गई 1765 से लेकर 1772 इश्वी तक कम्पनी की श्थिति कैसी थी, सास की ये निकाय के रूप में परिवर्तित हो गई यानि कम्पनी सासन समंधिकार ये भी करने लग गई थी लेकिन इन साथ वर्षों के दोरान कम्पनी में बहुत ब्रष्टाचार व्याप्त हो गया था कमपनी दिवालियपन के कगार पर पहुंच चुकी थी और कमपनी के जो करमचारी काम करते थे अंग्रेज अधिकारी वो माला माल हो रहे थे और कमपनी के पास जो की राजस्वय वशूल करने का अधिकार था तो इसलिए कमपनी ने किशानों को बहुत ज़्यादा मातरा में राजस्व वशूल करके उनका शोषन करना शुरू कर दिया था तो इस प्रकार की स्थिति कमपनी की इन साथ वर्षों में हो गए थी तो इसलिए बिर्टिस सरकार के द्वारा इस कमपनी पर नियंतरन करने का प्रियास किया गया था और बिर्टिस सरकार ने इस कमपनी पर नियंतरन करने के लिए विभिन प्रकार के अधीनियम और चार्टर अक्ट बनाये थे तो देखते हैं British सरकार के द्वारा company के शाषन को नियंत्रित करने के लिए क्या-क्या charter act और अधीनियम का निर्मान किया गया था पहला जो act बनाया गया था company के उपर नियंत्रित करने के लिए British सरकार ने उसका नाम है regulating act पहले act का क्या नाम है regulating act रेगूलेटिंग एक्ट उनिशो रेगूलेटिंग एक्ट सत्रा सो तेहतर इश्यू में तो British सरकार ने company के कारियों को नियंत्रित करने के लिए सबसे पहला जो act बनाया था उसका नाम है regulating act सत्रा सो तेहतर प्रतेक 20 साल के बाद में British सरकार ने company के शाषन को नियंत्रित करने के लिए अधीनियम बनाये थे तो सत्रा सो तेहतर के बाद में अगला जो act बनेगा वो बनेगा सत्रा सो तिरानमे में 20 साल के बाद में इसका नाम है charter act चार्टर एक्ट चार्टर एक्ट के अगली 20 साल अठारा सो तेरे इस्वी में तो यह तीसरा चार्टर एक्ट बना था और अगला जो एक्ट बना था चार्टर एक्ट बना था वो बना था अठारा सो तेटीस इस्वी में और उसके बाद में अगला जो चार्टर एक्ट बना था ब्रिटिश सरकार के द्वारा जो एक्ट बनाए जाते थे उनको Charter Act बोलते थे वो अगले 20 साल बाद में इंठारा ब्रिटिश सरकार के द्वारा कंपनी शाषन को नियंतरित करने के लिए युकि East India कंपनी का भार्त पर पर शाषनिक और व्यापारिक नियंतरन था तो उसको नियंतरित करने के लिए बिरिटिश सरकार के द्वारा 1773 इश्वी से लेकर यानि रेगुलेटिंग एक्ट से लेकर 1853 तक ये कानौन बनाये थे दूसरे परकार के जो कानौन बनाये थे ब्रिटिस सरकार ने वो ब्रिटिस क्रावन के शास्तन के अधिन बनाये थे बई ऐसा यहाँ नाम क्यूं लिखावाए क्योंकि आप जानते हो 1856 में भारत में ब्रिटिस कमपनी के विरुदे विद्रो हुआ था और विद्रो इसलिए हो आता क्योंकि उन्होंने भारतियों का राजनितिक, सामाजिक और आर्थिक रूप से सोशन किया था इसलिए भारतियों ने British East India Company की विरुद विद्रो कर दिया था और विद्रो के कारण, विद्रो का प्रिणाम ये निकला कि भारत का शाषन British East India Company से लेकर बिर्टेन की सरकार ने British Crown को सौफ दिया था इस विद्रो का प्रिणाम ये निकला कि भारत का जो नियंतरण East India Company के पास था वो समराठ के हाथ में चला गया तो 1858 से लेकर 1946 तक भारत का शाषन British Crown के अधीन चलता रहा था और इस दोरान क्या हुआ भारत में सिक्ष्या का प्रशार हुआ सिक्ष्या का प्रशार होने के करण भारत में राजनितिक चेतना आई और राजनितिक जेतना आने के करण भारतियों ने शाषन में शुधार और अपने लिए अधिकारों की मांगे सुरू कर दी थी तो भारतियों के द्वारा राजनतिक अधिकारों की मांग करने और बिर्टिश क्राउन के अधिन अपने शाषन को सुचारू रूप से चलाने के लिए बिर्टिश शंसद के द्वारा विभिन प्रकार की अधिनियम बनाये गए थे तो वो कौन-कौन शे अधिनियम थे देखिए बिर्टिश क्राउन के शाषन के अधिन पहला बना था अधिनियम भारत शाषन अधिनियम भारत शाषन अधिनियम 1858 पहला अधिनियम बनाता 1858 इस अधिनियम के माध्यम से ही बिर्टिश सरकार ने कमपनी के शाषन को श्रमाप करके भारत के शासन को सिध्दे ब्रिटिश कराउन के अधिन कर दिया था।। दूसरा बना था अधिनियम भारत परिशद अधिनियम भारत परिशद है अधिनियम 1861 तीसरा अधीनियम बनाता भारत प्रिशद अधीनियम 1862 में चोथा अधीनियम बनाता भारत प्रिशद अधीनियम 1909 में और पांचवा अधीनियम बनाता भारत सरकार अधीनियम 1909 में और चटा अधीनियम बनाता भारत सरकार अधीनियम 1935 तो बिरिटिस कराउन के अधीन जब भारत का शाषन था तो ये 6 अधीनियम बने थे जिसमें 1808 का भारत सासन अधीनियम भारत परिशद अधीनियम 1861 भारत परिशद अधीनियम 1862 भारत परिशद अधीनियम 1909 तो इन तीन अधीनियम का तो क्या नाम था भारत परिशद अधीनियम और जो चोथा और पाचवा और जो छटा अधीनियम था उसका नाम था भारत सर सरकार अदीनियम या भारत साशन अदीनियम 1935 इसका क्या नाम है भारत साशन अदीनियम 19 और भारत साशन अदीनियम 1935 तो बिर्टिस सरकार ने भारत में समय समय पर विविन परकार के अदीनियम का निर्मान किया था बिर्टिस सरकार ने जब इस प्रकार की अधीनियम बनाए तो इन अधीनियमों के द्वारा समय समय पर भारती राजनितिक और प्रशाशनिक व्यवस्ता में ऐसे तत्वे शामिल होते गए जिसने भारती संभिधान की निर्माण में बहुत बड़ा योगदान दिया था जैसे हम कुछ उदारन देखें इन अधीनियमों के द्वारा बिर्टेन के द्वारा भारत में मंत्री मंडली शाशन परणाली की स्तापना की गई थी इन अधीनियमों के द्वारा अध्यादेश जारी करने की गवर्नर की सक्ति बिर्टिश सरकार के द्वारा अपने गवर्नर दिये गे थे इन अदीनियमों में ही लोक्षिवायों की इस तापना की गई थी तो इस प्रकार अनुएक ऐसे तत्व भारते शाषन में बिर्टेन द्वारा इन अदीनियमों के के द्वारा लागू किये गए हैं जैसे आपातकाल हो लोक्षिवा आयोग हो संसदी सासन परनाली हो संगात्मक्षासन परनाली हो लोक उच्तम नयाले हो तो इस सारे जो प्रावधान हैं भारती शमिदान में दिये गए हैं वो कहीं ने कहीं जब अधेनियमों को पढ़ेंगे तो इन अधेनियमों में हमें जरूर वो मिलेंगे और जब वो इस प्रकार के प्रावधान आएंगे तो हम उस बात पर चर्चा भी करेंगे तो अब हम इन अधेनियम और इन चार्टर एक्ट में इस प्रकार के जो प्रावधान दिये गए हैं जिन प्रावधानों से भारती सम्विधान की इतिहास का पता चलता है भारती सम्विधान की इतिहास के विकास में योगदान मिलता है के surrounds हम उन ही प्रावधान उपर चर्चा करेंगे क्योंकि कोई भी चार्टर अर्ट है या कोई भी अधीनियम है इसमें बहुत सारी बातें शामिल की गई थी तो हमारे विशे से संबंदित हमारे सेलेबस से संबंदित जो जो बाते हैं उन पर हम यहाँ पे चर्चा करेंगे तो सबसे पहले अपने जो पहला चरण है उसमें जो अधीनियम और चार्टर अक्ट बनाये गए हैं इनके बारे में बात करेंग फिर अगली कलास में हम ये बिरिटिस क्राउन के शाषन के अधीन जो अधीनियम बनाए गए थे उन पर हम चर्चा करेंगे सेकंड ग्रेट का जो सेलेबस है उसमें लिखा हुआ है कि भारत का शम्वेधानिक विकाश भाया भारत का शम्वेधानिक इतिहास 1919 और 1935 के अधीनियम के विसेश संधर्ब में तो यहाँ दो अधीनियमों का विसेश रूप से उले किया गया है 1919 का अधीनियम और 1935 का अधीनियम तो इन अदीनियमों को हम विस्तार से फड़ेंगे इस से पहले जो अदीनियम दिये गे हैं इनकी भी हम चर्चा करेंगे क्योंकि कई बार इन से समंधित परशन एकाज परशन पूछ लिया जाता है क्योंकि टोपिक का इनाम है भारत का समयदानी के थियास तो उसमें ये भी शामिल हो जाते हैं इधर से सवाल पूछने का थोड़ा सा कम रहता है और इन अदीनियमों को हम इसलिए फड़ेंगे क्योंकि एक सिक्वेंस बन जाएगा कि बिर्टिश इस्ट इंडिया कंपनी भारत में आई और कैसे उन्होंने भारत के समयदानिक विकास में योगदान दिया तो इधर से सवाल पूछने की संभावना कम है लेकिन पूछे जा सकते हैं तो एक सिक्वेंस एक करम बनाने के लिए हम रेगुलेटिंग एक्ट से पढ़ने की शुरुवात करेंगे और आज की कलास में हम चार्टर एक्ट 1853 तक अध्याने करेंगे तो आईए देखत प्रेगुलेटिंग एक्ट रेगुलेटिंग एक्ट 1753 इसमी रेगुलेटिंग एक्ट 1753 इसमी रेगुलेटिंग एक्ट क्यों लाया गया था रेगुलेटिंग एक्ट कमपनी के शाषन को नियंतरित करने के लिए लाया गया था और रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा भारत में कुछ परिवर्तन किये गये और कुछ परिवर्तन बिर्टेन में किये गये थे तो तो सब्सेपहले अपढ़न देखते हैं कि बिर्टेन में इस अधिनियम के द्वारा क्या परिवर्तन क्ये गए थे तो इस एक्ट के द्वार के मंडल की स्थापना बिरिटेन में की गई थी और संचालक मंडल चोई सदस्यों का एक निकाय था और इस संचालक मंडल जाए कंपनी का ऐसे निक कारी हो उन सबी कारियों के बारे में ब्रिटिश शरकार को अवगत कराना ये दो वुखे इस निकाय के कारी थे तो बिर्टेन में कंपनी के शाषन को नियंतरित करने के लिए संचालक मंडल का निर्मान किया गया था या इसको कॉर्ट ओफ इस संचालक मंडल या कॉर्ट ओफ डारेक्टर का निर्मान कहां किया गया था बिर्टेन में किया गया था इसके सदश्यू की संक्या कितनी थी 24 थी इसका काम क्या था इसका काम क्या था इस्ट इंडिया कंपनी के व्यापारिक कारियों को देखना और दूसरा इसका कारिय था इस्ट इंडिया कंपनी के कारियों की सूचना इस्ट इंडिया कंपनी जो भी कारिय करती है उन कारियों की सूचना बिर्टिश सरकार को देना किसको देना बिर्टिश सरकार को देना तो इस परकार संचालक मंडल के द्वारा एक परकारशी कमपनी की शाषन पर नियंतरन करने का प्रियासी किया गया था तो ये परिवर्तन किया गया था बिर्टेन में दूसरा जो परिवर्तन किया गया है वो परिवर्तन भारत में किये गये थे कंपनी के शासन पर नियंंतरन स्थापित करने के लिए कई प्रावधान किये गए थे तjekते ह恩 कौन-कौन शे प्रावधान भारत में किये गए भारत में इस पहला है ओए भारत में एक बंगाल में पर्शाशक मंडल की इस्थापना की गई रूसितुरा हenne में सुप्रिम कॉर्ट की स्तापना की गई इस अदेनियम के द्वारा भारत में सुप्रिम कॉर्ट की स्तापना कलकत्ता में की गई थी और तीसरा प्रिवर्तन किया गया था बंगाल के गवर्नर्शे संबंदित बंगाल के गवर्नर्शे संबंदित तो इस अदेनियम के द्व जो भारत में प्रियोर्टन किये थे उसमें पहला है परशाशक मंडल की स्तापना करना परशाशक मंडल में क्या प्रावधान किया गया था गवर्णर जनरल और उसके चार पार्शदों का एक प्रिशद का निर्मान किया गया था जिसका क्या नाम है गवर्णर जनरल इन काउ या हिंदी में क्या बोलते हैं सै परिशद सै परिशद गवर्नर जनरल इस परिशद का निर्मान रेगोलेटिंग एक्ट के द्वारा बंगाल में किया गया था यह परिवर्तन कहां किया गया था बंगाल में यानि भारत में यह परिवर्तन किया गया था बंगाल में एक गवर गवर्नर जनरल और चार अन्य पार्षद होते थे यानि सदस्यों किसंगा कितनी थी गवर्नर पलस से चार इन सदस्यों से मिलकर सहप्रिशद गवर्नर जनरल का निर्मान किया गया था से प्रिशद गवर्नर जनरल का कार ये क्या था ये तो इसका शंगटन हो गया इसका कार ये क्या था इसके दो कार ये थे एक तो कंपनी के परशाशन को चलाना और दूसरा इसका कार ये था कानूनू का निर्मान करना पहला कारिय था कम्पनी का भारत में परशाशन चलाना और इसका दूसरा कारिय था कानूनों का निर्मान करना कानून का निर्मान करना तो ये दो कारिय शत्राशव तहतर के रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा जो सहप्रिशद गवर्नर जनरल का निर्मान किया गया था चार सदस्ये उसके ये दो कारिय थे तो ये परिवर्तन किया गया था भारत में तो भारत में परशाशक मंडल की स जिसमें सैपरिश्द गवर्णर जनरल का दिर्मान किया गया था, जो चार सद सिये निकाय था, फिर भारत में दूसरा परिवर्टन क्या किया गया था, भारत में सुप्रिम कोर्ट की सताफना कलकत्ता में Regulating Act के दौरा की गई थी, और इस सुप्रिम कोर्ट का च्यत्रा दिकार कम्पनी में काम करने वाले सबी करमचारियों पर था जो भी करमचारी कम्पनी में काम करता है उन सबी करमचारियों पर इस कोर्ट का च्यत्रा दिकार था और इस सुप्रिम कॉर्ट के कारिये आधुनिक बिर्टिश न्याए विवस्ता के अनुशार चलते थे तो हमने जब कहा था आपको कि विभिन अदेनियमू के द्वारा ऐसी विवस्ता हैं बिर्टिश सरकार के द्वारा समय समय पर की गई जिसका प्रभाव भारत के समय धान के विकास पर पड़ा है तो यहां से देखिए सुप्रिम कॉर्ट का निर्मान किया गया और सुप्रिम कॉर्ट का जो कारिये था वो आधुनिक बिर्टिश न्याए विवस्ता पर आधारित था यानि वादी परिवादी वकील इन सब चीज सुप्रिम कॉर्ट की स्ताफना कलकत्ता में की गई थी पिर तीसरा जो प्रिवर्तन किया गया था भारत में वो बंगाल के गवर्नर से शंबन दित था इस अदेनियम के द्वारा बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल बना दिया बंगाल के गवर्नर को क्या बन प्रकार भारत में एक केंद्रिय प्रशाशन की नीव इस अधेनियम के द्वारा रखी गई थी और कंपनी के व्यापारिक और आजिन्तिकारियों को मानेता इस अधिनियम के द्वारा दी गई थी तो ये अधिनियम मूलत है कंपनी के शासन को नियंत्रित करने के लिए आया था इसलिए इसका नाम भी कहा दे को रेगुलेटिंग एक्ट रेगुलेट करना नियमन करना रेगुलेट करना यानि नियमन करना नियंत्रन करना तो इस अधिनियम में कुछ खामिया थी उस खामियों को दूर करने के लिए 1784 issue में PITS India Act आया था फिर दूसरा Act कौन सा था PITS India Act इस Act को लाने का उद्देश्य क्या था इस अधिनियम की खामियों को दूर करने के लिए PITS India Act आया था तो देखते हैं PITS India Act में क्या-क्या प्रावधान किये गए थे PITS India Act 1784 issue में PITS India Act की द्वारा भारत में पहली बार द्वेद शाशन की स्तापना की गई थी PITS India Act के द्वारा क्या किया गया था भारत में द्वेद शाशन की स्तापना की गई थी भारत में द्वेद शाषन की नेव रखी गई थी द्वेद शाषन की स्थापना कैसे की गई थी देखिए इस अधिनियम के द्वारा कमपनी पर दोरा नियंतरन स्थापित कर दिया था कंपनी इस अधिनके दवारा कंपनी पर ओर अधिक बिर्टिश सरकार के दवारा शिकन्जा कस लिया गया जिसमें एक ओर सैस्ता का निरमान कर दिया एक सैस्ता का निरमान तो 1763 वाले रेगुलेटिंग एक्ट में थी थी उसका नाम क्या है कॉर्ट आप डारेक्टर कॉर्ट आप डारेक्टर और दूसरी जो सेंस्ता का निर्मान किया गया था कंपनी के शासन को नियंत्रित करने के लिए उसका नाम है बॉर्ड आप कंट्रॉल उसका क्या नाम है बॉर्ड आप कंट्रॉल नियंत्रक मंडल नियंत्रक मंडल तो इस प्रकार कमपनी पर दोहरा नियंत्रन स्तापित कर दिया कमपनी के कारियों को व्यापारिक और राजनितिक कारियों में अलग-अलग विबाजिते कर दिया तो कमपनी के व्यापारिक कारियों को तो कौन देखता था कौर्ट आव पे डारेक्टर ये कंपनी के कौन से कारिय देखता था व्यापारी के कारिय और बॉर्ड ओफ कंट्रोल या नियंत्रक मंडल कंपनी की राजनित्तिक कारियों का संचालन करता था ये किसका संतलन करता था कंपनी के राजनित्तिक कारियों का राजनित्तिक कारियों का प्रशासन की दोरी परनाली इस्ताफित की गई थी जो एक तो व्यापारी कारियों को नियंत्रित करती थी और दूसरी शैश्टा राजनित्तिकारियों को नियंत्रित करती थी तो इस अध कारेक्टर के द्वारा किया जाता था राजनेति कारियों का परशाशन नियंत्रक मंडल के द्वारा किया जाता था इसलिए हमने कहा कि इस अधेनियम के द्वारत में द्वेद शाशन की नेव रखी गई थी जो नियंत्रक मंडल था इसके जो सदस्य थे छे सदस्य इसमें थे नियंत्रक मंडल में सदस्यों के संग्या केतनी थी छे सदस्यों थे इनकी नियुक्ति बिर्टिश समराट के द्वारा की जाती थी और नियंत्रक मंडल उत्तरदाई किसके परती था बिर्टिश सरकार के परती बिर्टिश संसद के परती उत्तरदाई था नियंत्रक मंडल बिर्टिश संसद के परती उत्तरदाई था ये जो दोहरी व्यवस्ता है ये व्यवस्ता इस प्रकार की व्यवस्ता यानि Court of Director जो व्यापारी कारियों को देखते थे Board of Control जो राजनितिक कारियों को देखते थे इस प्रकार की व्यवस्ता भारत में 1858 एश्मी तक चली थी जब तक कमपनी का भारत में परशाशन रहा तब के दोरी वेवस्ता भारत में चलते रही और 1858 में इन दोनु को शमाप्त करके भारत सचीव और उसकी परिश्द का निर्मान किया गया था जिसको हम 1858 के भारत सरकार अधिनियम में देखेंगे तो पिट्स इंडिया एक्ट के द्वारा कंपनी के शासन पर और ज्यादा नेंत अधिनियम का ज्यादा महतुपुर्ण नहीं है उसके बाद में चार्टर एक्ट 1813 का जो चार्टर एक्ट 1813 कुछ अग्ट के दोरा जो महद्वन प्रावधान किया गया था वह था कि बिर्टिस जो इसbon इंडिया कंपने थी उसका 20 वर्सों तक व््यापार स्सक्राव भारत में बढ़ा दिया गया था और जो महत्वन किस्तिति को स्पष्ट किया गया था कि स्पष्ट किया गया था क्योंकि इस अदेनियम में यह प्रावधान किया गया था कि बिर्टिश शम्राट का परभुत्व भारत की सभी छेत्रों पर रहेगा सभी भारतिये छेत्रों पर बिर्टिश शम्राट की परभुशता स्तापित की गई थी तो यह महतोपण प्रावधान इस अदेनियम के द्वारा किया गया था उसके बाद में जो चार्टर एक्ट आता है इसके 20 वर्ष बाद में वो कब आएगा 1833 issue में अगला जो charter act है वो है Charter act 1833 issue में तो इस charter act के द्वारा क्या प्रावधान किये गये देखिये अगला जो charter act है Charter act 1833 इस charter act के द्वारा भी खैसे द्वारा भी कमपनी का शाशन भारत में 20 वर्स तक बढ़ा दिया गया इस एक्ट के द्वारा भारत में परशाशन का केंद्री करण किया गया था इस एक्ट से पहले भारत का परशाशन का केंद्री करण कैसे किया गया है इस एक्ट से पहले भारत का परशाशन केंद्री करण की इस एक्ट के द्वारा भारत में केंद्री परशाशन की नीव रखी गयी थी कैसे रखी गयी थी देखो आप जानते हो परशाशन की विविन काम होते हैं जैसे कारिये पालिकिया परशास किये विधाई यानि कानौन निर्मान समंदी विधाई और वित्य यानि वित्य समंदिते कारिये किसी भी सरकार के परशाशन के किसी भी सरकार के कारिये होते हैं तो इस एक्ट के द्वारा सबसे पहले जो बंगाल का गवर्नर जनरल था उस गवर्नर जनरल के अधीन भारत की सबी छेत्रे कर दिये गए गवर्णर जनरल के परशाशन के अधीन बंगाल बिहार मद्रास और अन्य जो छेत्र थे चार्टर एक्ट 1833 के द्वारा सबसे पहले भारत में केंद्रियकत परशाशन की नेव रखी गई थी इस अधेनियम के द्वारा इस एक्ट के द्वारा ऐसे कौनशे परिवर्चन किये गये थे जिसके कारण हम यूं कहते हैं कि भारत में केंद्रियकत परशाशन की नेव रखी गई थी तो आईए देखते हैं इस परशाशन के द्वारा जो पहला कारी किया गया था वो किया गया बंगाल के गवर्नर जनरल को भारत का गवर्नर जनरल बना दिया बंगाल के गवर्णर जन्रल को किसका गवर्णर जन्रल बना दिया भारत का विल्यम बेंटिंग भारत विल्यम बेंटिंग बेंटिंग पहला भारत का गवर्नर जनरल बना तो एक तो ये प्रावधान इसके द्वारा किया गया था यानि पूरे भारत का परशाशन एक गवर्नर जनरल के अधीन कर दिया गया और मदराश, बॉंबे, बंगाल और अन्य छेतरों को इस गवर्नर जनरल के अधीन कर दिया तो पहला परिवर्तन तो ये था और दूसरा परिवर्तन था बंगाल, मदराश, बॉमबे और अन्य जो कंपनी के अधीन छेतर थे उन सभी छेतरों का परशाशन अब भारत के गावर्नर जनरल के अधीन कर दिया जो बंगाल का गवर्नर जनरल था उसको भारत का गवर्नर जनरल बना दिया और उसके अधीन जितने भी परिवर्वर्तन ने ये किया गया था तो इस प्रकार जो कारी अपाली का एक करण किया गया था वो इस चार्टर एक्ट के द्वारा किया गया था और दूसरा जो परिवर्तन किया गया जिसके करण हम कह सकतें कि केंद्री एकरण हुआ वो विधाई कारियों में किया गया था दूसरा क्या किया था विधाई कारियों में और तेसरा वित्तिय कारियों में भी केंद्री करण किया गया तो इस चार्टर अक्ट के द्वारा विधी निर्मान से समंदित सक्तियों का भी केंद्री करण किया गया था विधिनिर्मान का कारिये सै प्रिशद गवर्नर जनरल को शोपा गया इस एक्ट के द्वारा विधिनिर्मान का कारिये किसको शोपा गया सै प्रिशद गवर्नर जनरल को इस एक्ट से पहले कानून या विधिनिर्मान का कारिये मद्रास बॉंबे अधी प्रांतों को भी दिया हुआ था तो इस सार्टर के द्वारा उनके कानून निर्मान करने की सक्ति को तो समाप्त कर दिया गया और कानून निर्मान करने से समंदित सक्ति किसको परदान कर दी सै प्रिशद गवर्नर जनरल को यानि गवर्नर जनरल और उनके जो पारशद थे वो ही पूरे भारत के लिए कानौन का निर्मान अबे करेंगे ऐसा इसलिए किया गया था क्योंकि भारत में उस समय अनेक प्रकार के एक ही विशे पर कानौन परसलित थे जैसे कुछ कानौन तो विर्टी संसद के द्वरा बनाये गे थे कुछ विविन परांतों के द्वरा बनाये गे थे कुछ न्यालियों के द्वरा कानौन अस्तापित किये गे थे और उन कानौनों में विविनता बहुत थी एक ही अपराद के लिए अलग-अलग प्रांथ में अलग-अलग सजादी हुई थी और तुकि अंग्रेज लोग उस समय सभी प्रांथों में घूमने लगे इसलिए इविन प्रकार की तकनी की समस्या आने लगी इसलिए कानूनों की निर्मान करने की सक्ति का भी केंद्री एकरन किया गया प्रांतों से कानून निर्मान करने की सक्ति को छीन कर सह प्रिशद गवर्नर जनरल को प्रदान कर दी अब पूरे भारत के लिए कानोन निर्मान करने का कारिय कोन करेगा सै प्रिश्द गवर्नर जनरल करेगी इसके अलावा जो दूसरा परिवर्तन किया गया वो है एक विधी आयोग का गठन किया गया विधी आयोग का गठन इस एक्ट के अंतरगत किया गया विधी आयोग का कार ये क्या कहा गया विधी आयोग कानूनों का सहीताबद करेगी कानूनों को कोडिफिकेशन करेगी कानूनों को सहीताबद करने या कोडिफिकेशन करने का मतलब है कानूनों को लिखित रूप देना एक रूपता सभी पूरे देश में कानूनों को बना दे सभी कानूनों में एक रूपता बना देना उनको लिखित रूप दे देना और इसके लिए मैकाली की अध्यक्स्ता में पहला विधियायोग 1835 इस्यू में बना था किसकी अध्यक्स्ता में बना था मैकाले की अध्यक्स्ता में मैक काले की अध्यक्षता में पहला विदियायोग अठारसो पैंतीस इस्यू में बना था तो ये दूसरा परिवर्तन विधाई कारियों का केंद्री करन करने के लिए किया गया था wallet такая तीसरा जो परिवर्तन किया गया था परशासन में केंद्री इके लिए वह था विधिये कारियों शेव मंदित यानि पैसे से मंदित टैक्स से मंदित वे करने से मंदित सारे कर किस को दे दियेगे and Governor First General को कोई कर लगाना है तो कौन लगाएगा गवर्णर जनरल लगाएगा कोई वे की अनुमती देनी है तो कौन देगा गवर्णर जनरल तो वित्तिय प्रावधानों में क् definitions किया गया कर लगाने और वे से सम्मन दित आदेश कौन देगा गवर्णर जनरल तो इस परकार Charter Act 1833 के द्वारा भारत में पहली बार परशाशन का केंद्री एकरण किया गया था यानि कारिये पालक सक्तियां, विधाई सक्तियां, वित्य सक्तियां सारी सक्तियां गवर्नर के हाथ में आ गई थी जो पहले सक्तियां प्रांतों में बटी वी थी सब सक्तियां गवर्नर के पाश आ गई इस प्रकार इस अदेनेम के द्वरा केंद्री एकरण की नेम रखी गई थी इस चार्टर के द्वरा जो दूसरा परिवर्टन किया गया था वो किया गया है सहपरिशद गवर्नर जन्रल में इस चार्टर के द्वरा सह परिशद गवर्नर जनरल में एक चोथा सदसे और जोड़ा गया था और चोथा सदसे था विदी का जानकार सदसे इसको विदी सदसे बोलते हैं गवर्नर जनरल की जो परिशत थी इसमें एक तो गवर्नर जनरल थे और तीन इसमें पारशत थे और एक सदस्य और जोड़ दिया गया यह जो चोथा सदस्य जोड़ा गया था यह कौन था विधी सदस्य जो विधी का जानकार होता था और उसमें विधी का भारत में जानकार क क्यों जोड़ा गया था सहप्रिशद गवर्नर जनरल में क्योंकि जब भी कानून निर्मान करने के लिए सैस्ता बैड़ती थी सहप्रिशद गवर्नर जनरल तो उसमें जो विदी सदसे था वो अपनी सला देने के लिए बैड़ता था विदी सदसे का काम क्या था जब सहप्र प्रिशद गवर्नर जनरल या गवर्नर जनरल की प्रिशद कानून निर्मान करने से समंदित कारिये करती थी, तो ये विदी सदसे उनको कानून से समंदित सलाह देने का कारिये करता था, और वो सदसे कौन था पहला मैकाले था, तो इस प्रकार अब हमें इससे ये जानकारी म और गवर्णर जन्रल की परिशदी परशाज नो किया कारीय पालग काम करती थी। यानि इस समय सकतियों का पर्थक क्रण भारत में नहीं किया गया था। एक ही सेंस्ता कानून का भी निर्मान करती थी और परशाजन का कार ये भी करती थी। अगला जो चार्टर एक्ट है वो है 1853 का तो आए देखते हैं 1853 के चार्टर एक्ट में भारत की सम्वेधानिक विकास से सम्वन्दित क्या प्रावधान किये गई हैं चार्टर एक्ट 1853 इससे पहले हमने 1833 का जो चार्टर एक्ट देखा था उससे भारत के सम्वेधान में किस प्रावधान को शामिल किया गया है केंद्रिय करत परशाशन को भारत में भी एक शंकी सरकार है केंद्रिय सरकार है जो पूरे भारत परशाशन का नियंत्र ने रखत देखते हैं चार्टर एक्ट 1233 के द्वारा क्या-क्या प्रावधान बिटिश सरकार के द्वारा भारत में किये गये थे do इस एक्ट के द्वारा जो सबसे बड़ा परिवर्तन किया गया था वो है भारत में कारी ये पाली का और विधाई कार्यों का पर्थक इससे पहले जो अपने एक्ट देखा था चार्टर एक्ट उसमें हमने ये देखा है कि गवर्नर जनरल की जो प्रिशद है वो ही दोनों कारिये करती है गवर्नर जनरल की प्रिशद ही क्या कारिये करती है विदी निर्मान का कारिये भी करती है और परशाशन का कारिये भी करती है लेकिन चार्टर एक्ट 1853 के द्वारा भारत में विधाई और कारिय पालिकी कारियों का पर्थक्रन कर दिया गया तो यह सबसे बड़ा परिवर्था ने किया गया था इस एक्ट के द्वारा कारिय पालिकी और विधाई कारियों का पर्थक्रन किया गया है विधाई कारियों का प्रत्थक करने किया गया है और दूसरा जो परिवर्टन किया गया था इस एक्ट के द्वारा वो है भारत में पर्शासने के सेवाओं की स्तापना प्रशासने के सेवाउं की स्ताफना तो पहला देखते हैं कारी ये पाली की एवम विधाई कारियों का कैसे विभादन किया गया है कैसे इसका पर्थक करने किया गया है क्योंकि इस चार्टर अग्ड शे पहले 1833 का जो चार्टर अग्ड था उसमें गवर्नर जनरल की जो प्रिशद थी वो विधाई और कारिय पालिकी दोनों कारिय करती थी और इस एक्ट के द्वरा ये प्रावधान कर दिया कि जब भी गवर्नर जनरल की जो प्रिशद थी यानि सैप्रिशद गवर्नर जनरल बोलते हैं उसको गवर्नर जनरल इनकाउन्शिल यानि सैप्रिशद गवर्नर जनरल जब भी कानौन निर्मान करने का कारिय करेगी तो उसमें छै अत्रिक्त सदस्यों को जोड़ा जाएगा और जब कारिय पाली की कारिय करेगी तो तो ये गवर्नर जनरल की प्रिशद करेगी गवर्नर जनरल की प्रिशद में सदसे कितने थे एक गवर्नर जनरल था एक इसमें कमांडर इंचीप को भी शामिल किया गया था जो मुखे शेनापती होता था और चार इसमें अन्ने सदसे पारशद थे यानि कुल छे सदसें से मिलकर से प्रिशद गवर्नर जनरल का निर्मान होता था और ये से प्रिशद गवर्नर जनरल या गवर्नर जनरल की प्रिशद क्या कारिये करती थी कारिये पालिकी ये परशासनिक कारिये करती थी और जब 18.53 का एक्ट से पहले की स्थिती है और जब 18.53 का एक्ट बन गया तो ये जो परिशद है वो कारिये पाली का कार्य तो अपने करती रही और जब भी इसको कानोन निर्मान करने से समंदितकार ये करना होता था तो इस परिशद में 6 अतिरिक्त सदस्यों को जोड़ा जाता था कितने सदस्यों को जोड़ा जाता था 6 अतिरिक्त सदस्यों को इसमें जोड़ा जाता था 6 अतिरिक्त सदस्यों को इन 6 अत्रिक्त सदस्यों को कब जोड़ा जाता था गवर्नर जनरल की प्रिशद में जब भी गवर्नर जनरल की प्रिशद कानों निर्मान करने से समझ दिते बैठक करती थी तब ये इसमें 6 सदस्यों को और जोड़ दिया जाता था और ये 6 सदस्ये कौन होते थे दो सुप्रेम कॉर्ट के जज होते थे और चार प्रांतूं के प्रतिनिधी होते थे दो सदसे कौन होते थे सुप्रेम कॉर्ट के या अन्य नया लेके जज हो सकते थे और चार क्या थे प्रांतों के प्रतिने धी तो इस एक्ट के दोरा एक तो प्रांतों के प्रतिने धियों को प्रतिने धित्वे दिया गया प्रांतों के जो प्रतिने धित्वे उनको भी शाशनकारिय में भाग लेने की अनुमती दी गई थी तो इस प्रकार ये टोटल सदस्य कितने होगे, च्छे तो ये होगे और च्छे सदस्य होगे, तो ये 12 सदस्यों की एक परिशद का निर्माण इस अदेनियम, इस एक्ट के द्वारा बन गई थी, और इसको क्या बोलते हैं, विधान परिशद, ये जो 12 सदस्यों की परिशद बनीज का क्या नाम है विधान परिशद तो इस एक्ट के द्वारा भारत में पहली बार विधान परिशद का निर्मान किया गया था विधान परिशद कैसे बनते थी जब सैपरिशद गवर्नर जनरल कानून बनाने से समझित कारिये करती थी तो इसमें 6 सदसे और अत्तिरिक विशेशता है वो है कि इसमें विधान परिशद का निर्मान भी किया गया तो इस प्रकार जब गवर्नर जनरल कानून निर्मान करने के लिए बैड़ते थे तो 12 सदस्य होते थे और जब परशाशनिक कारिये करते थे तो शिरब गवर्नर जनरल की परिशद के 6 सदस्य करते थ तो इससे हमें ये तथे मिलता है कि इस एक्ट के द्वारा कारी पाली के कारी अलग कर दिये और विधाई कारी अलग कर दिये गए इस प्रकार इस एक्ट के द्वारा कारी पाली का के और विधाई कारियों में पर्थक करने किया गया है दूसरा जो मैतोबन प्रावधान है इसमें वो है कि वही इस अधिक्ट के द्वारा विधान परिशद का निर्मान कर दिया गया और इस विधान परिशद को बिर्टिश शंसद के समान समझा गया क्योंकि इस विदान प्रिशद में जो भी कारिवाई होती थी वो बिर्टिश शंसद की तरह होती थी प्रसंकाल होता था विभिन विश्यों पर चर्चा होती थी वाद विवाद होता था लेकिन वाद विवाद यहां पर मोखिक ही होता था और तीसरा जो महतोबन कारी होता था वो इस गवर्नर जनरल की परिशद की जो नीतियां थी उन पर ये आरोब परत्यारोब भी करते थे इन पर शवाल उठाने का कारीय भी करते थे इनकी नीतियों की आलोजना भी की जाती थी तो गवर्नर जनरल की परिशद तो किसकी तरह कारीय करती थी सरकार की तरह और विधान परिशद किसकी तरह कारीय करती थी वेवस्ता पिका की तरह कारीय करती थी तो इस एक्ट के द्वारा पहली बार भारत में वेवस्ता पिका की स्तापना की गई जिसको क्या नाम देते हैं विधान परिशद तो ये जो विधान परिशद थी इसके द्वारा जो कानोन का निर्मान किया जाता था वो कानोन अधीनियम कब बनते थे जब गवर्णर जनरल उनको अपनी सहमती दे देता था तभी इसके द्वारा बनायेगे कानोन अधीनियम का रूपे लेते थे ये जो था वो कमपनी शाषन के अधीन दिवारा गया अन्तिम चार्टर एक्टे था और इस एक्ट के द्वारा एक और प्रावधान किया गया था वो है परशाषनिक शेवाओं की स्तापना इस एक्ट से पहले बारत में कमपनी के शाषन को चलाने के लिए जो अधिकारी और करमचारियों की भरती की जाते थी उन पर court of director का नियंत्रन था इस act के बाद में प्रशाशनिक अधिकारियों की प्रीक्षा के द्वरा नियुक्ती होने सुरू हो गई तो इस अधिनियम के द्वरा प्रशाशनिक शिवाओं की स्तापना हुई और company के करमचारिय की बरती प्रीक्षा के माद्यम से होने लगी और इस अधिनियम के द्वरा एक प्रावधान और जोड़ा गया था जो चोथा विदी सदस्य था उसको गवर्नर जनरल की प्रिशद का 27 सदस्य बना दिया गया था तो इस प्रकार